Hello friends, Supriya kitchen TV पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए आज का रेसिपी देख लेते हैं। इसके लिए क्या क्या लगता है और इसे कैसे बनाया जाता है वो भी देख लेते हैं। देखिए मैंने यहाँ पे दो प्याज लिया हुआ है, दो हरी मिर्च और एक अदरक का टुकड़ा लिया हुआ है। आप सोच रहे होंगे इन तीनों का क्या करेगी ये, तो चलिए देख लेते हैं आगे का भी। देखिए मैंने यहाँ पे इसे कट कर लेती हूँ दो हिस्सों में। आज हम प्याज की बहुत ही मज़ेदार रेसिपी चटपटी बनाने जा रहे हैं। देखिए मैंने यहाँ पे इसे बीच में नहीं कट करना है, छोटे छोटे से। देखिए पतले स्लाइसेस में इसे लंबे लंबे कट करना है, इसके जो लेयर्स है वो अलग होने चाहिए। देखिए मैंने यहाँ पे छोटे छोटे इसलिए लेयर्स जैसे कट कर रही हूँ। इसे एकदम पतले पतले करना है, ज़्यादा मोटा नहीं रखना है आपको, तो इस बात का ध्यान रहे। बहुत ही मज़ेदार रेसिपी है और सिंपल है, जल्दी से बन जाएगा। देखिए मैंने यहाँ पे इसे अच्छे से बिल्कुल इसी तरीके से पतले पतले देखिए देख सकते हैं इसके लिए जो लेयर्स से निकलने चाहिए, एक दूसरे से चिपके नहीं रहना चाहिए। तो मैंने यहाँ पे सारा प्याज जो है उसे कट कर लिया बिल्कुल उसी तरीके से जैसे मैंने बताया था। और उसके बाद जो हमने हरी मिर्च रखा था तो उसे भी हम छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लेते हैं, ज़्यादा मोटे नहीं रखना है आपको, एकदम छोटे छोटे टुकड़ों में। देखिए आप सोच रहे होंगे, समझ ही रहे होंगे कि क्या बनाने जा रहे हैं। तो आज यहाँ पे pyaz ke pakode बनाने जा रहे हैं। आज जब हमारे यहाँ पे बारिश हो रहा है तो कुछ घर घर पे मांग थी कि कुछ चटपटा और गर्मा गर्म खाने के लिए मिल जाए तो कितना अच्छा लगता है बारिश के मौसम में। तो मैं आज यहाँ पे pyaz ke pakode बनाने जा रही हूँ, बारिश आ रही तो। तो चले इसे कैसे बनाते हैं, बिल्कुल जैसे मार्केट जैसे बनाते हैं ना, बिल्कुल उसी तरीके से आज हम यहाँ पे pyaz ke pakode बनाने जा रहे हैं। देखिए मैंने यहाँ पे थोड़ा सा नमक ऐड कर लेती हूँ, नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इस्तेमाल कर सकते हैं। और मैंने यहाँ पे एक अदरक का टुकड़ा लिया था तो उसे मैंने यहाँ पे कद्दूकस कर लिया हुआ है, तो इसे इसके अंदर डाल लेती हूँ। और नमक और अदरक को अच्छी तरीके से प्याज में मिलाना होगा। देखिए इसके लेयर्स जो अलग अलग करना होगा। देखिए नमक डालने से क्या होता है ना, इसका पानी छूटेगा प्याज का, तो इसलिए मैंने यहाँ पे पहले नमक ऐड किया हुआ है। और उसके बाद जो हमने हरी मिर्च कट कर लिया था तो उसे भी इसमें ऐड कर लेते हैं और इसे अच्छी तरीके से मिला लेते हैं। देखिए मिलाने के बाद इसमें हम थोड़ा सा आधी छोटी चम्मच जितना जो हल्दी पाउडर ऐड कर लेते हैं। और उसके बाद यहाँ पे थोड़ा सा Kashmiri Lal mirch powder कर ले डाल लेते हैं। एक कलर के लिए है, ज़्यादा तीखा नहीं होता है, अगर आप ज़्यादा तीखा नहीं खाते तो स्किप भी कर सकते हैं। और उसके बाद मैंने यहाँ पे आधा कप जितना जो है बेसन लिया हुआ है। यहाँ पे पूरी तरीके से एकदम से नहीं डाला है आपको, थोड़ा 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 करके ऐड करना होगा। मैंने यहाँ पे जो खाने का चम्मच होता है उस चम्मच से मैं यहाँ पे पहले तीन चम्मच जितना जो है डाल लेती हूँ, बड़ा चम्मच जितना। तो चलिए अब इसे हम ऐड कर मिला लेते हैं। देखिए यहाँ पे पानी का वगैरह इस्तेमाल करने की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ऐसे ही आपका बैटर जो है बन के रेडी हो जाएगा। देखिए क्योंकि जो प्याज है ऑलरेडी पानी छूटा है, हमने नमक वगैरह डाला था तो उसका सारा पानी जो है छूट चुका है। देखिए अच्छी थोड़ा सा ड्राई लग रहा है तो आप थोड़ा सा पानी ऐड कर सकते हैं। देखिए मैंने यहाँ पे थोड़ा सा जो आटा है अच्छी तरीके से बाइंडिंग नहीं हुआ है तो मैं यहाँ पे एक चम्मच और ऐड कर लेती हूँ। देखिए इसे भी डालकर अच्छी तरीके से मिला लेती हूँ। देखिए यहाँ पे ज़्यादा बेसन नहीं डालना है आपको, ताकि इस pyaz ke pakode बनाने जा रहे हैं प्याज का फ्लेवर जो है होना चाहिए। अगर आप ज़्यादा बेसन डालेंगे तो स्वाद जो है बेसन का ही आएगा, तो इसलिए ज़्यादा बेसन नहीं इस्तेमाल करना है। देखिए मैंने यहाँ पे अच्छी तरीके से डाल लिया हुआ है और अच्छी तरीके से बाइंडिंग भी हो चुका है। इसमें और एक ख़ास चीज़ ऐड करने की ज़रूरत है। मैंने यहाँ पे गरम तेल लिया हुआ है एक चम्मच जितना, तो इसे भी ऐड कर लेती हूँ।
एक और चीज़ बताना भूल गई, मैं यहाँ पे थोड़ा सा अजवाइन भी डाला हुआ है तो वीडियो ऑफ हो गया तो माफ़ कर देना, थोड़ा सा अजवाइन भी डाल लीजिएगा। तेल डालने के बाद थोड़ा सा जो है धनिया पत्ता ऐड कर लेते हैं और अच्छी तरीके से मिला लेते हैं। देखिए हमारा जो बैटर है वो बन के रेडी हो चुका है। तो चलिए अब इसे तल लेते हैं। देखिए मैंने यहाँ पे ऑलरेडी तेल गर्म होने के लिए रखा था। देखिए तेल पूरी तरीके से गर्म होना चाहिए, हाई फ्लेम पे ही इसे फ्राई करना होगा। देखिए मैंने यहाँ पे पहले एक छोड़ देती हूँ, फ्राई तेल जो है गर्म हो चुका है देखने के लिए। देखिए तेल भी अच्छी तरीके से डालते ही ऊपर आ जाना चाहिए। देखिए बिल्कुल इसी तरीके से मैंने यहाँ पे एक एक करके पकोड़े को छोड़ देती हूँ। देखिए हमारा जो भजिया है बन के रेडी हो चुके हैं मार्केट जैसे ही। देखिए मार्केट में जो है ना कुरकुरे भजिया ऐसे ही बनाते हैं, तेल को ज़्यादा गर्म होता है, वो लगातार तलते हैं तो तेल गर्म ही होता है और हाई फ्लेम पे ही तलते हैं वो अच्छा सा crispy बन जाते हैं। देखिए धीरे धीरे इसे डालना होगा। अगर आप पहली बार बना रहे तो चम्मच से डालिएगा, नहीं तो हाथ जो है जलने की शक्यता होती है। चलिए इसे हम अच्छे से फ्राई कर लेते हैं crispy होने तक, गोल्डन ब्राउन कलर आने तक। बहुत ही चटपटे और मज़ेदार है हमारे जो pyaz ke pakode जैसे मार्केट में मिलते हैं ना, बिल्कुल उसी तरीके से आप घर पे ही बना सकते हैं। अगर बारिश आ रही है तो कुछ खाने का चटपटा मन वगैरह कर रहा है तो आप ऐसा गर्मा गर्म पकौड़े बना के खा सकते हैं। अगर हमारा वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक ज़रूर भी कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। देखिए मैंने यहाँ पे pyaz ke pakode जो है अच्छे से फ्राई कर लिया हुआ देख सकते हैं कितना crispy और टेस्टी बना हुआ है ना। देखिए बढ़िया सा कलर भी आया हुआ जैसे मार्केट में होता है बिल्कुल उसी तरीके से। तो चलिए बिल्कुल जो बचे हुए उसे भी बिल्कुल इसी तरह से फ्राई कर लेते हैं। देखिए मैंने यहाँ पे फ्लेम को फिर से हाई फ्लेम पे कर देना है। निकालते समय थोड़ा सा लो कर दीजिएगा, नहीं तो जल जल सकते हैं, तो ध्यान रहे। और डालते समय ही हाई फ्लेम पर रखना होगा और इस हाई फ्लेम पे ही फ्राई करना होगा ताकि crispy बनेगा। अगर आप मीडियम फ्लेम पे या लो फ्लेम पे रखकर आप फ्राई करेंगे तो और सॉफ्ट बनेंगे पकोड़े, तो इसलिए इस बात का ध्यान रहे। हाई फ्लेम पे रखकर अच्छे से मैंने यहाँ पे सारे बना लिया हुआ है पकोड़े। चले इसे गर्मा गर्म ही सर्व कर लेते हैं। मैंने यहाँ पे सॉस के साथ सर्व किया हुआ है, आप चाहे तो हरी चटनी के साथ भी सर्व कर सकते हैं या फिर वैसे भी खा सकते हैं। देखिए इसके साथ थोड़ा सा तीखी हरी मिर्च मिल जाए तो और भी मज़ा आता है। तो मैंने यहाँ पे हरी मिर्च को भी अच्छे से फ्राई कर लिया था, तो उसे भी इसके अंदर डाल लेते हैं। देखिए हमारा वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा और हमारा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लेना ताकि ऐसे ही मज़ेदार रेसिपी आपको मिलते रहेंगे। देखिए कितना बढ़िया लग रहा है ना, अब इसे मुंह में पानी भी आ रहा है। तो चलिए अब इसे हम टेस्ट कर लेते हैं कैसे बना हुआ है। इसे गर्मा गर्म ही खाने में मज़ा आता है, ठंडा होने जाने के बाद अच्छा नहीं लगता, खाने में मज़ा नहीं आता। वाह कितना crispy और कुरकुरा हमारा जो पकौड़ा है बन के रेडी हो चुका है और इसके साथ तीखी मिर्ची भी बढ़िया लग रहा है। और यह रेसिपी घर पे ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही मज़ेदार और टेस्टी बना हुआ है। तो चलिए अगले वीडियो में मिलते हैं ऐसे ही मज़ेदार रेसिपी के साथ। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद और नमस्कार।